घर में नहीं था टीवी और केवी सी में जीते 50 लाग दुख बरी कहानी सुन कर भी आशू आ जाएगी गाओं के छपरी नुमा मकान में रहने वाली बंटी जब बिजली नहीं चल रहती थी तब मोबाइल के लाइट में पढाय करते थे उनके घर में सुक सुविद्धा नाम की कोई चीज नहीं थी यहां तक की टीवी भी नहीं थी प्रेंट्स बेतू जिले के चिचोल विकास खंट के छोटे से गाओं आसारी की आदिवासी जुबक बंटी बड़िवा का चैन केवी सी में हुआ था उनका कारिग्रम बुद्वार और गुरुवार के केबी सी पर सारी थुआ फ्रेंट्स केबी सी में जिस तरह कोठिन से कोठिन सवाल का बंटी ने आसानि से जवाब दिया का देखने के बाद आजस्तो जो चोकित हो गया सरी लोग दोस्तों उन्होंने एक के बाद एक सवाल का सही जवाब दे के पाचास लाग तक जीत गे फ्रेंड उनके सामने एक कडर का सवाल पुछे गे जो कि इस सीजन के दूसरे कडर का सवाल आया फ्रेंड इससे पहले नर्सी मिना से पुछे गे थे लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दे पाए लेकिन जब इनसे एक कड़र का सवाल पूछेगे तो इनको भी पता नहीं था इस प्रसन का सही जवाब इस कारण से बंटी जी इस प्रसन का कुईट करने का फैसला किया और दोस्तो सही जवाब ना मालूम के कारण कुईट कर दिया और उन्होंने 50 लाक रुपिय लेकर घर गए तो दोस्तो एत ये बंटी जी की कहानी की घर में नहीं था टीवी और के बीसी में जीत ये 50 लाक रुपिय तो दोस्तो कैसा लगा आप लोगों को जानकारी जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब मिलता द दिखले सब सत्यों का टाटा बाइबाई जय ही जय भारत